Hello everyone, Meena ki rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं golgappe, वो भी खट्टे मीठे पानी के साथ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया। बाउल के अंदर हम suji डाल देते हैं और suji को हम आटे की तरह मार लेते हैं। बिल्कुल टाइट आटा नहीं लगाना है क्योंकि यह suji फूलेगी। धीरे धीरे करके हम इसमें पानी भी डालते रहेंगे साथ में। ये देखिए, इस तरीके से हम suji का डो लगा लेते हैं मसल मसल के। यहाँ पर हमारा suji का आटा लगकर तैयार है और अब हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। जब तक हमारा आटा सेट हो रहा है तब तक हम चटनी बना लेते हैं पानी के लिए। तो यहाँ पर मैंने मिक्सी का जार ले लिया है और उसके अंदर मैंने हरा धनिया डाल दिया है और साथ में यहाँ पर पुदीने पत्ते ले लिए हैं अपनी आवश्यकता अनुसार। और यहाँ पर हमने कच्चे आम और हरी मिर्ची ले ली है। अगर आपके पास में कच्चा आम नहीं है तो आप यहाँ पर नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका ढक्कन लगा देंगे और इसको पीस लेते हैं। तो देखिए, हमारी चटनी यहाँ पर बनकर तैयार है और अब हम इस चटनी का पानी बनाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर imali ki chatni बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने पाँच, चार से पाँच घंटे सोक्ड करने के लिए रख दी थी imali को और imali हमारी अच्छे से फूल गई है। और इस imali को हम इस तरीके से मैश कर लेते हैं। ये देखिए, जो इसके अंदर रेशे हैं और गुठलियां हैं उनको हम इस तरीके से बाहर निकाल देंगे। देखिए, रेशे हैं imali के, हमने यहाँ पर सारे रेशे निकाल दिए हैं। अब हम इस imali के पल्प को छान लेते हैं चलनी के अंदर। तो देखिए, मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया है। बाउल के अंदर चलनी रखे हम imali के पल्प को छान लेते हैं। इस तरीके से हमने दो से तीन बार imali के पानी को छान लिया था और इस तरीके से हमने चलनी में चम्मच घुमा दी और सारा पानी नीचे निकल गया और जो जितना भी imali के रेशे थे छोटे-छोटे वो ऊपर रह गए हैं चलनी के अंदर। और यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम करके imali ki chatni बनाने के लिए रख दिया है और इसको उबाली आने तक वेट करते हैं और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि जले नहीं। तो देखिए, हमारी imali के अंदर उबाली आ गई है। तो साथ में यहाँ पर हमने गुड़ और चीनी ले लिया है। अगर आपके पास में गुड़ नहीं है तो सिर्फ चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या चीनी नहीं है तो सिर्फ गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या दोनों चीज़ों का। और यहाँ पर हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और काला नमक डाल दिया है साथ में ही। और देखिए, imali ki chatni के अंदर कितना अच्छा कलर आया हुआ है, एकदम लाजवाब, बिल्कुल मार्केट जैसी। और इसको पकने देते हैं। और यहाँ पर अब हम डालेंगे एक चौथाई टेबल स्पून काली मिर्च पिसी हुई।
और इसी तरीके से हम लगातार चलाते रहेंगे। इसको मीडियम फ्लेम टू हाई पर रख पकाएँगे। यहाँ पर लगभग हमारी चटनी अब आधी हो चुकी है पक करके और यहाँ पर हमने फ्लेम को बंद कर दिया है। तो देखिए हमने चटनी को बाउल के अंदर कर दिया है। इस तरीके की हमारी imali ki chatni तैयार है। यहाँ पर अब हम इमली का पानी बनाएँगे। तो यहाँ पर मैंने एक पतीला ले लिया है। पतीले के अंदर अपनी आवश्यकता अनुसार पानी ले लेंगे और जो हमने मिक्सी के जार के अंदर धनिया पत्ती और पुदीना पत्ती पीसी थी उसको इसके अंदर डाल देते हैं। आप चाहो तो इस पानी को छान भी सकते हैं ताकि ये धनिया के रेशे हैं वो हट जाएं। और यहाँ पर हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और एक चौथाई टेबल स्पून भुनी हुई हींग और दो चम्मच भुना हुआ जीरा तो डाल देते हैं और पानी के अंदर अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो देखिए हींग और जीरा हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब हम डालेंगे यहाँ पर एक चम्मच जलजीरा पाउडर को भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। यहाँ पर हमारा golgappe का पानी तैयार है और खट्टा वाला पानी है ये। अब हम मीठा पानी बनाएंगे तो उसी में से हमने एक बाउल ले लिया है पानी का। तो इसके अंदर हम डालेंगे तीन से चार मीठी सौंठ की चटनी ताकि यह अच्छे से मिल जाए और मीठा पानी बन जाए। तो देखिए हमारा यहाँ पर मीठा पानी अब रेडी हो चुका है। और यहाँ पर हमने तीन से चार बॉइल्ड आलू ले लिए थे, तो उनके अंदर हम डालेंगे एक चौथाई table spoon red chilli powder और स्वाद अनुसार नमक। इन दोनों मसालों को अच्छे से चम्मच की सहायता से मिक्स कर देते हैं। आपको यह recipe पसंद आए तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें और एक लाइक तो ज़रूर बनता ही है। तो यहाँ पर सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और यहाँ पर हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। इस तरीके से हम दोबारा से इसको अच्छे से मल देते हैं आटे को। और अब हम इसके बड़े-बड़े लोई बनाएंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक चकला ले लिया है। चकले के ऊपर हमने एक लोई ले लिया है और इसको थोड़ा सा आटे में डिप कर लिया है ताकि यह चकले से या बेलन से चिपके नहीं। और आटे को गीले कपड़े से ढककर रखना है ताकि हमारा आटा पपड़ाए नहीं, नहीं तो पपड़ी बन जाती है। तो देखिए हमने इस तरीके से golgappe की पूड़ी बना ली है और इस तरीके की हमने मोटाई ली हुई है। और यहाँ पर हमने एक ढक्कन ले लिया है। आप यहाँ पर कोई से भी शेप में golgappe काट सकते हैं, कोई किसी भी चीज़ से लंबा या चौकुटा या गोल अपने हिसाब से। तो देखिए मैंने यहाँ पर golgappe की पूड़ी काट ली है और इसको एक प्लेट में रख देते हैं।
तो देखिए यहाँ पर हमने ये एक प्लेट में रख ली हैं और यहाँ पर इस तरीके से हमने golgappe की पूड़ी बेल बेल कर ढककर रख दी है गीले कपड़े से, ताकि हमारी पूड़ी पपड़ाए नहीं। ये देखिए इस तरीके से अब हम इन पूड़ियों को सेक लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने तेल गरम करने के लिए पहले से रख दिया था, तो तेल भी हमारा अब गरम हो गया है। तो यहाँ पर एक एक करके हम golgappe डालेंगे तेल के अंदर और अच्छे से सेक लेते हैं। इनको बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक ही सेकना है ताकि यह बिल्कुल कुरकुरे बने। और इनको इसी तरीके से हमें उलट फेर करते रहना है। ये देखिए हमने इस तरीके से सारे golgappe सेक लिए हैं। ये देखो, और दू, दूसरी बार भी हम इसी तरीके से सेकेंगे और इनको हम उलट पुलट करते रहेंगे। यकीन मानिए यह पानी पूरी बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनी हुई है। इसी तरीके से हम सारे गोलगप्पों को सेक लेते हैं और अब हम यहाँ पर सर्विंग प्लेट करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर imali और आलू और मीठा पानी और खट्टा पानी ले लिया है, उसके साथ में सर्व कर दिया है। I hope मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी तो मुझे कमेंट करके बताएँ कि मेरी recipe कैसी लगी। और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हुए मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें, बेल ican प्रेस करें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।